हेलो डियर इस्ट्रेंट्स, वेलकम तू माई चैनल जिया टुटोरियल इस वीडियो में हम एक्सराइज 1.1 के कुश्चन नंबर 1 को सॉल्व करेंगे चैप्टर का नाम है रियल नंबर्स एंड चैप्टर क्लास 10 की किताब से है नCIT Mathematics मेरे बताए गए सॉल्यूशन अगर आपके समझ में आते हैं और ये वीडियो भी अगर समझ में आ जाए तो प्लीज सब्सक्राइब टो मैं चैनल तो मैं देखुँगा कि इस सवाल में तीन पार्ट्स दी गए है और इसके दो तरीके में इस्तमाल करूँगा एक वो तरीका जो आप शॉर्टकट के जरिये से इस्तमाल कर सको और निकाल सको जैसे अगर आजाए तो आप कैसे करोगे वहां पर इतना लंबर तरीका आप इस्तमाल नहीं करोगे आप बचाने की कोशिश करोगा अपने वक्त को ठीक है और अगर लेवल से बात करें तो अगर ऑफ-लाइन हो जाता है एक्जाम तो यहां पर हम देखते हैं कि हमें कहा गया है कि हमें Euclid Division का इस्तमाल करना है तो हमें पता है Euclid Division लेमा क्या होता है? A equal to B Q plus R A जो है वो डिवेडन होता है B divisor होता है Q quotient होता है R जो remainder होता है और हमें यह भी पता है R की जो possible values होती है R can be less than equal to, less than B, B से always less than होता है, but can be greater than equal to 0, ठीक है, अब यहाँ पर हमें first part में solve करना है, और 135 और 225 का ACF निकालना है, ठीक है, तो इसके तरीके से मैं इस्तवान करूँगा, तो पहला part मेरा जो है, वो 135 और 225 का ACF लेना है मुझे, तो मुझे यहाँ पर पता है कि 225 जो है, वो इस equation के अंदर A की value जो होगी, वो 225 हो जाएगी, इक्वल टू, यहाँ B की value जो होगी, 135 होगी, तो यह जो method है हमारा, यह trial method है, ट्राइ करते रहते हैं, जैसे जैसा होता है, वैसे वैसे आगे बढ़ता है, ठीक है, तो देखते हैं कैसे करेंगे हम, तो अब हमें, कैसे करे 3 से multiply करता हूँ, तो यह हो जाएगा, 3,5 से 15, 3,3 से 39 and plus 1, यह हो जाएगा 405, तो यह तो बढ़ा बहुत बढ़ा नंबर है, अगर मैं इसको 2 से ही multiply कर लेता हूँ, तो 5,2 से 10, 13,2 से 26 and 27, तो यह स्टिल बहुत बढ़ा नंबर है, यानि इसको 1 से ही multiply करना पड़ेगा, और remainder कैसे पता चलेगा, इस में से मैं, जो आया है multiply होने पे, 135 को 1 से multiply गड़ा, तो 135 से 135 होता है, यानि 225 में से 135 को minus करूँ, तो मेरे पास बचने वाला क्या है, यहां पर मेरे पास बचेगा 90, यानि हमारा remainder है 90, तो अगली time में क्या करें है, अगली step में हम इसको 135 को एक ही पर रखते हैं, अब हम देखेंगे कि 90 को किस से multiply करें, कि 135 या फिर इसके हास पास आए, अगर में 90 को 2 से multiply करता हूं, 180, और 21 is 35 से जादा हो जाता है, इसलिए मैं अगें 90 को 1 से multiply करना होगा, और देखना होगा कि 135 माइनस 90 कितना होता है, तो यह 45 के बराबर आ रहा है, यान यह remainder हमारा 45 बचेगा, अब मैं देखूंगा कि यहाँ पर 90 अब यहाँ पर आ जाएगा, और 45 को अगर मैं अब 2 से multiply करता हूं, तो remainder मेरा 0 होने वाला है, ठीक है, इसका मतलब जिस step पर हमारा remainder 0 हो जाए, वही पर हमारा hcf आ जाता है, और यहाँ पर hcf जो होगा, 135 and 225 का, वह क्या हो गया, 45 हो जाएगा, यानि यह जो value है, वह हमारी hcf की value होती है, तो यहाँ पर हमने first part proof कर लिया, अब हम दूसरा method देखेंगे, इसी का, कैसे पता करते हैं, तो दूसरा method कुछ यह है, कि हम क्या करते हैं, जो बड़ा number होता है, उसको अंदर लख लेता है, और 135 क को यहाँ लिख लेता है, अब divide करके देखेंगे simply, तो 135 बड़ा 135 आएगा, ठीक है, तो यहाँ पर बचेगा हमारा 90, अब हम क्या करते हैं, आगे बिल्कुल ऐसे ही बना लेता है, यह जो number होगा, वो अब यहाँ पर लिखा जाएगा, और फिर इस 90 से divide के जाएगा, तो 90 ब पर 0 हो जाए, यानि यही क्या होता है, ऐसे हम, तो यह आपका shortcut थरीका हो सकता है, MCQs टाइब के सवालों को करने के लिए, टाइम बचाने के लिए, तो अब मैं second part को solve करने के कोशिश करूँगा, ठीक है, second part हमारा क्या हो सकता है, तो second part में हमारा दिया हुआ है, second part 196 and 38220, तो इसमें हम देखेंगे, इसके हिसाब से, तो क्यूंकि यह बड़ा है, तो यह एक ही जगा पर अखा जाएगा इस equation में, और 196 यहां पर आ जाएगा, तो अब मैं देखूँ, यह तो काफी बड़ा नंबर है, अब मुझे ट्राइल करना पड़ेगा, अगर मैं 196 को 10 से मिल् लगभग, अगर मैं 200 से मिल्टिप्लाई कर लों तो, तो यह हो जाएगा, 6 to the 12, 9 to the 18, 19 and 300, यानि अब यह लगभग, इसके जस्ट आसपास में ही है, यानि 200 के आवल मैं नीचे जाता हूँ, ठेक है, तो मुझे इसकी वैल्यू कहीं मिल सकती है, इसके आसपास की वैल्यू, तो 200 से कम बोले तो, अगर मैं 195 लेलू और इसको मल्टिप्लाई करके देखूं, तो मेरा जो जवाब आएगा, वो इसी के बराबर हो जाएगा, ठेक है, तो यहाँ पर क्या आजाएगा, 195 से अगर मैं करता हूँ, तो लिमेंडर मेरा यहाँ पर क्या आएगा, 0 हो जाएगा इसका मतलब, यहाँ जो HCF है, 196 और 38220 का, वो क्या होगा, 195 हो जाएगा, अब इसका हम दूसरा तरीका देखते हैं, ठेक है, तो यह तो बहुत बड़ा-बड़ा हो जाएगा ना, ठेक हो, हम देखते हैं दूसरा तरीका, तो दूसरा तरीका क्या है, कि हम जो बड़ा नंब यहाँ पर बचेगा, 17, 17-9, यह हो जाएगा, 8, ठेक है, और यहाँ से यह लिए जाएगा, 2, और यहाँ पर क्या बचने वाला है, sorry, यहाँ पर अभी, 2 तो लिए जाएगा, यहाँ पर अगेन, तो यहाँ पर हमारा बचता है, 1862, तो 162, यादि 19 को अगर मैं किसे कर लो, तो 9, 6 और 54, और 5 के रिए, 9, 9 और 81 प्लस 5, 86, और यह हो जाएगा, 17, यादि 9 से मल्टिप्लाई करने पर हमारा आता है, 1784, तो माइनस अगर मैं करूं, तो यह हो जाएगा, 12 माइनस 4, 8, और यह हो जाएगा, 9, और यह जो 0 बचा है, वो यहाँ पर आजाएगा, अ आप मैं, 196 को, 196 को, अगर 5 से मल्टिप्लाई करूं, तो यह हो जाएगा, 6 वाइजा 30, 19 वाइजा 95, 98, यानि, 5 से मल्टिप्लाई करने पर हमारा कितना आ रहा है, 980 आ रहा है, तो यहाँ तो सीधे-सीधे हमारा जवाब आ गया, 195, तो इस तरीके से भी कर सकते हो, जैसे मैं हमने किया था, ठीक है, अब हम थर्ड पार्ट को देखेंगे, फाइनली, तो देखेंगे उसको कैसे कर पाते हैं, थर्ड पार्ट हमारा है, 867 and 255, तो जैसा कि हमें पता है, कि 867 बढ़ा है, तो एक ही जगा पर यहाँ पर आ जाएगा, 867 equal to 255, तो अब वही करना है, तो मै 255 को अगर मैं 3 से multiply करता हूँ, तो यह आजाएगा, 35 is a 15, 35 is a 15, 16, 1 कह रहे है, 3, 2, 6, 7, तो यह रहा है हमारा 765, और अगर मैं 4 से जाता हूँ, तो यह 4 से multiply करने पर 1020 आ जाएगा, तो यह बड़ा नंबर हो जाएगा, इसलिए हमें 3 से ही multiply करना चाहिए, तो अब मैं 867 मे 765 को माइनस करूँ, तो कितना आएगा, यह आजाएगा, 102, यानि हमारा remainder बच रहा है, 102, तो अगली line में हमारा 255 यहाँ पर लिखा जाएगा, 102 यहाँ पर आजाएगा, तो अब दिखना है किस से multiply करूँ, अगर मैं इसको 3 से multiply करता हूँ, तो यह 306 बहुत जादा हो जाए तो 102 यहाँ पर लिखा जाएगा, 51 यहाँ पर लिखा जाएगा, और मुझे पता है, 51 to the 102 होता है, तो यहाँ पर finally मेरा remainder कितना आजाएगा, 0 आजाएगा, यानि मेरे पास HCF आचुका है, किसका, 867 and 255 का, जो कि है 51, यहाँ पर भी हम दूसरा तरीका देखेंगे, कि दूसर वाला number जो होता है, यहाँ लिख लेते हैं, और इसको छोटे वाले number से डिवाइड करता है, तो अगर मैं इसको 3 से डिवाइड करता हूँ, तो मेरा कितना आ रहा था, 765, अब माइनस करूँ तो यहाँ पर आ जाएगा, 102, तो अगली line में हम क्या करते हैं, यह जो बड़ा number है, उसको हम यहाँ भी लिख लेते हैं, और इससे डिवाइड करते हैं, किसे, 102 से, तो 102 यह आ रहा था, 204, माइनस करने पर हमारा पता चला, कि यह 51 है, यह जो 102 है, वो अब यहाँ भी लिखा जाएगा, और 51 से डिवाइड किया जाएगा, तो 51 टूजा होता है, 102, और यह इमेंडर हमारा 0 हो गया, तो इसका मतलब, इस केस में, यह जो 51 है, वो हमारा active होगा, तो यह दूसा तरीका है, जो आप इस्तमाल कर सकते हों, MCQS ट्राइब के सवालों को हल करने के लिए, ठीक है, तो अगर कोई और सवाल है, तो हो सकता है, आपके कुछ समझ में नहीं आय हो, हो सकता है, मैं ऐसा सपोस कर रहा हूँ, तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए, कि कहां पर आपको परशानी आई होगी, ठीक है, तो थैंक्स वर वाचिंग मैं वीडियोज,